सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको तीन मूवी का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन दिखाने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं कि इन तीनों मूवी में जहां पर सबसे पहले अगर देखा जाए the Kashmir file का जो ओपनिंग था, जो शुरुआती था, वह काफ़ी कमज़ोर था, काफ़ी ख़राब था। लेकिन अब वह मूवी इतना कमाल का प्रदर्शन कर रही है, इतनी ज़ोरदार कमाई कर रही है कि सारे के सारे मूवी को फ्लॉप करवाने की कगार पर आ गई है। कैसे मैं यह चीज़ आपको साबित करके दिखाऊंगा, ठीक है। और जो फिल्म राधे श्याम है बाहुबली प्रभास की, वह तो अपने बजट इतना भी कमाई नहीं कर पाई है। तो मैं आपको सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में, बने रहना। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना। और हाँ, चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। तो दोस्तों सबसे पहले हम बाहुबली प्रभास की मूवी राधे श्याम की बात कर लेते हैं। यही कहा जा रहा था कि प्रभास का जादू साउथ ही नहीं बल्कि पूरे देश में चलेगा, लेकिन बाहुबली के बाद आई प्रभास की Film साहो भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। वहीं अब राधेश्याम भी उम्मीद पर खरा उतर नहीं पाई है। माना जा रहा है कि राधेश्याम 25 मार्च को एस एस राजमौली की आर आर के सिनेमाघरों में आने तक 200 या 250 करोड़ की कमाई कर सकती है। लेकिन अभी इस Film के ओवरऑल कलेक्शन को देखा जाए तो अभी तक यह Film 175 करोड़ की कमाई कर चुकी है। लेकिन अगर हम इस Film का बजट देखें तो इस Film का बजट 350 करोड़ रुपए है। तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि यह Film कितनी बुरी तरह से फ्लॉप रही। मैं आपको एक चार्ट दिखा देता हूँ राधे श्याम का world wide box office collection आप देख लीजिए, और प्लस आप आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु का आप देख सकते हैं। तो बुरी तरह यह Film फ्लॉप हो रही है। अब मैं आपको the Kashmir file का दिखा देता हूँ। डे वन आप देख सकते हैं बहुत ही कम कमाई की थी, 2.5 करोड़। डे टू कलेक्शन है इसका 8.50 करोड़ यानी 8 करोड़ 50 लाख, और तीसरे दिन 15 करोड़ 10 लाख, चौथे दिन 15 करोड़ 5 लाख, और पाँचवें दिन 18 करोड़, छठे दिन 19 करोड़ 5 लाख और सातवें दिन 19 करोड़ 50 लाख। अभी आठवें दिन का कलेक्शन नहीं आया है, लेकिन यही माना जा रहा है यानी आठवें दिन यह मूवी कम से कम 20 से 21 करोड़ की कमाई की है। सो दोस्तों अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो यह मूवी मात्र 7 दिन में यानी आठवें दिन 100 करोड़ की लिस्ट में शामिल हो जाएगी। अगर देखा जाए इस मूवी के बजट का तो इस मूवी का बजट काफ़ी ज़्यादा कम है। मूवी के बजट के हिसाब से यह film the Kashmir file hit साबित हुई। अब दोस्तों अगर हम बात करें खिलाड़ी अक्षय कुमार के Film बच्चन पांडे की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बच्चन पांडे पहले दिन मात्र 12 करोड़ की कमाई की है, जो the Kashmir file से बिल्कुल कम है। और मैं आपको बता दूं कि रिव्यू के हिसाब से यह मूवी बुरी तरह से फ्लॉप होगी। मूवी में अक्षय कुमार का किरदार काफ़ी अच्छा है, लेकिन इस मूवी में कोई कहानी नहीं है, कोई सीन नहीं है, गाने भी कभी भी आ जाते हैं। अगर आप रिव्यू देखे होंगे तो आपको पता होगा। तो पहले दिन तो यह मूवी मात्र 12 करोड़ की कमाई की है, लेकिन आने वाले समय में इस मूवी की जो अर्निंग है काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी, यानी यह भी मूवी बुरी तरह से फ्लॉप होने वाली है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह छोटी सी video pasand आई होगी। video pasand आती तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को Subscribe करना, और आप एक चीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आप कौन सी मूवी देखने गए थे। कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।